Hello hi everyone, stock tip 1 में आप लोग का स्वागत है। तो आज हम लोग बात करने वाले हैं वेदांता शेयर्स के बारे में, बट उससे पहले एक इंपॉर्टेंट चीज़ गाइस, जिनके लिए भी ये चैनल नया है या फर्स्ट टाइम विजिट करे तो प्लीज़ जाके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, इनफैक्ट बेल आइकन पे भी क्लिक कर लीजिए फॉर my latest update. यहाँ पे बात करें वेदांता के साइड तो देख सकते हैं वेदांता अभी के टाइम में क्या ही गजब का फ्लो बनाई हुई है। 3.38% की अच्छी खासी तेजी देखने को मिल रही है। इवन बात करें डिलीवरी की साइड तो डिलीवरी मैं दिखा देना चाहता हूँ कि आप देख सकते हो कि डिलीवरी कितनी ज़्यादा बनती हुई दिख रही है। 53.11% की मतलब डिलीवरी बनते हुए दिख रही है, अच्छी खासी डिलीवरी है। एंड इवन आप लोग को एक और चीज़ दिखा देता हूँ, यहाँ पे कुछ दिन पहले, या आप देख लेना मेरे चैनल की हिस्ट्री को चेक कर लेना, यहाँ पे लगातार वेदांता को लेके मैं, अ, हम लोग बात कर रहे थे। एंड इवन आप लोग को भी बताया था कि वेदांता इस पॉइंट पे आ चुकी थी एंड उस पॉ-, इस पॉइंट पे आने के बाद ही एक गजब लेवल पे तेजी बनते हुए दिखा वेदांता के साइड। इवन अगर बात करें तो यही, ये हमारा स्ट्रॉन्ग SUPPORT एरिया था, SUPPORT एरिया था। तो इवन हम लोग बात किए थे कि इसमें एक रिव-, मतलब चेंजेस आते हुए दिखेगा, मतलब जैसे ही ये अपर ट्रेंड पकड़ेगी तो यहाँ पे एक अच्छा मूव देखने को मिल सकता है। एंड इवन आप लोगों को बताया था कि जब ये डाउन ट्रेंड में हो तब नहीं बाई करना है, इस एरिया के रेंज में आओ तब बाई कर लो। एंड यहाँ पे जिस जैसे ही इस रेंज में आई तो फिर से एक गजब लेवल का मूव दिखाते हुए दिखी एंड बहुत लाजवाब तेजी। तो ये तेजी तो हमें मिल चुकी है, बट अब जो लोग ने भी बाई कर लिया है, मतलब जो लोग को भी प्रॉफिट हो रहा है उन लोग के लिए अपडेट है, और जो लोग मतलब पहले से भी बाई करके रखे हुए थे उन लोग के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट है। यहाँ पे अभी के टाइम में आप लोग के पास दो ऑप्शन आराम से बनता है, या तो आप अपने पूरी शेयर को सेल करके निकल जाओ या तो वेट कर लो। क्यों अभी बोल रहा हूँ वेट कर लो, रीजन बताता हूँ। यहाँ पे देख सकते हो अभी के टाइम में भी अच्छी होल्डिंग्स बनते हुए दिख रही वेदांता में, मतलब इतनी ऊपर आने के बाद भी अगर इतनी अच्छी होल्डिंग्स बन रही है तो ऐसा हो सकता है, मे बी जस्ट बता रहा हूँ, ऐसा हो सकता है कि आपको जो ये सालों की, अ, जो मेहनत दिख रही है, मतलब वेदांता की, मतलब बार-बार ब्रेक करने की जो ट्राई कर रही थी इस एरिया को, मे बी हो सकता है कि इसको इस बार ब्रेक करते हुए दिख जाए। बट इतना भी ओवर कॉन्फिडेंस नहीं रहना है हमें। तो अगर जिन लोग को भी लगता है कि मतलब ये ब्रेक कर सकती है या नहीं कर सकती है, तो आप लोग के पास ऑप्शन है कि होल्ड करने का। बट अगर आप नहीं करना चाहते, आप अपने प्रॉफिट को बुक करना चाहते हो, तो आप लोग को क्लीन एंड क्लियर मैं एक चीज़ बता देता हूँ, ये आपका रेसिस्टेंस एरिया है, आपके रेसिस्टेंस एरिया के पास अभी शेयर पहुँची हुई है, ये आपका एक्चुअल रेसिस्टेंस एरिया है, सही बात करूँ तो। तो ये आपका ये resistance area and resistance area के पास शेयर पहुँच गई है। अब शेयर पहुँची है तो आपको एक चीज़ का क्या ध्यान रखना है, आप 50% वाला गेम प्ले कर सकते हो। अब 50% गेम क्या है बहुत कोई को नहीं पता होगा तो बता देना चाहता हूँ कि आप अभी के टाइम में 50% सेल कर लो एंड 50% सेव कर लो। मतलब आज के दिन आपके पास 10 क्वांटिटीज है तो 10 क्वांटिटीज आप, अ, मतलब 5 क्वांटिटीज आप बेच दो एंड 5 क्वांटिटीज आप होल्ड पे रखो। एंड आपका जो नेक्स्ट SUPPORT बनेगा वो 280 के रेंज में बन रहा है, तो 280 के रेंज में जैसे ही ये फिर से वापस आए तब आप मतलब वो 50 शेयर सेल आउट कर सकते हो। मतलब अगर अभी के टाइम में ऊपर भी जाती है तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं भी जाती तो टेंशन लेने वाली बात नहीं है। मतलब 50 शेयर्स का मैं मतलब सॉरी 50 मैं बोल रहा हूँ, 50% का मैं आराम से प्रॉफिट बुक कर लूँ एंड जो 50% बाकी है वो हमारे SPORT तक के लिए वेट कर ले। तो यहाँ पे दो इंपॉर्टेंट मेजर SPORT है। देखो इतने प्यारे तरीके से कोई नहीं समझाएगा, इसलिए बोल रहा हूँ चैनल को सब्सक्राइब कर लो। यहाँ पे दो इंपॉर्टेंट मेजर SPORT है, जैसा भी आप रिस्क उठा सकते हो, क्योंकि हमारे साइड से हमें, हमें हमारे साइड से यही अपडेट दिया गया था कि आपके पास ये पॉइंट है जहां पे आप ध्यान दे सकते हैं एंड चांसेस है कि इस बार ब्रेकआउट देने का चांसेस बना सकती है, मतलब दिख रहा है वैसा चांसेस बन रहा है, इसलिए मैं बोल रहा हूं। बट यहाँ पे आप देख लो कि यहाँ पे ब्रेकआउट बना भी देगी तो मतलब आपको ध्यान देना है, मतलब 50, अगर आपका जो 50% बाकी है वो तो आपका प्रॉफिट बनते हुए दिखेगा। अगर बाय the way नहीं जाती है ऊपर तो आपका ये दोनों मेजर SPORT है, आप इस पॉइंट पे सेल कर दो, ज्यादा से ज्यादा आपको 5% या 3% का प्रॉफिट होगा, दैट्स फाइन यार। अगर आप वो उतना कर सकते हो तो वो बहुत अच्छी बात है। बट आपको अगर मतलब प्रॉफिट बुकिंग, मतलब शेयर अगर बाई कर रहे हो तो सबसे पहले सीखो कि शेयर सेल भी करना इंपॉर्टेंट चीज होती है, तभी पैसा बनते हुए दिखेगा। अदरवाइज आपका तो Investment है, वो तो लॉन्ग टर्म वाला सीन हो जाएगा नहीं तो। तो अगर आप स्वा-, ये स्विंग ट्रेडिंग कर रहे हो तब का मैं बात कर रहा हूँ, एंड ये शेयर मेरे लिए हमेशा स्विंग ट्रेडिंग के लिए एक बहुत बेहतरीन रही है। दैट्स ऑल, मैं अपना ओपिनियन बता दिया, बट हाँ आप लोग बहुत केयरफुली ट्रेड करना। And last most important thing is, uh, last important thing guys, this video is just for educational purpose. तो अगर इन्वेस्ट करने का प्लान है तो एक बार अपने financial advisor से जरूर बात कर लेना, नहीं तो खुद से एनालाइज कर लेना। यहाँ पे टाटा पावर एंड ओएनजीसी की भी वीडियो आ चुकी है, तो please go and watch this video. Thank you, have a nice day.